अब एक क्विक सूप, और काफ़ी हेल्दी सूप है, प्रोटीन इसके अंदर है, हरा है, सब कुछ है और जल्दी बनता है। ये है Seafood Soup. अब इसे बनाने के लिए क्या करना है, ये जरा मैं बर्तन थोड़ा सा गर्म हो जाए और कुछ थोड़ी तैयारी करनी है। ये मेरे पास स्प्रिंग अनियन, और स्प्रिंग अनियन को बस इस तरह से काट लेता हूं मैं। और कुछ हरी पत्तियां भी चाहिए हमें इसके लिए, और ये भी थोड़ा सा बड़ा बड़ा, बस ये लीजिए। अब थोड़ा तेल, ज्यादा नहीं, थोड़ा सा तेल, और फिर ये स्प्रिंग अनियन इस तेल में, और इसके साथ साथ ये मशरूम, बटन मशरूम, इसको आप क्वार्टर्स में काट लें, 4 हिस्सों में। चलिए, ये मशरूम इसके अंदर, और अभी तक तो एकदम वेजिटेरियन है। और अब fish, और जो fish है बोनलेस fish ले लें, और इतने पीसेस, ज्यादा छोटे नहीं ज्यादा बड़े नहीं। अब fish इसके अंदर, और उसके साथ साथ पानी या स्टॉक। ये जो सूप है बड़ी जल्दी बन जाता है, आप चाहें तो इसके अंदर गर्म पानी भी डाल सकते हैं। और इसके साथ साथ इसमें डालें कुछ prawns. prawns को अच्छी तरह से धोकर फिर इसके अंदर डालें। ये छोटे वाले prawns, बड़े prawns नहीं चाहिए इसमें। तो यानी Seafood Soup में हम fish और prawns डाल रहे हैं। और fish जो है मैंने यहाँ पर जो फिले लिए हैं वो पॉम्फ्रेट ली है, आप अपनी पसंद की fish डाल सकते हैं इसमें। अगर फ्लैट fish डालेंगे तो अच्छी रहेगी। और अब इसके साथ यदि आप चाहें तो ये जो prawns हैं ये भी इसके अंदर डाल सकते हैं, लेकिन आपको चाहिए कि नहीं नहीं ये छिलका है ऐसे नहीं, आपको गार्निश के लिए चाहिए, लेकिन आप इसमें नहीं पकाना चाहते हैं तो एक पैन दूसरा ले लें। तो ये पैन ले लिया और इसमें ये जो श्रिम्प्स हैं ये पका लेंगे। अच्छा, अब कुछ और सब्जियां, और ये सब्जियां जो हैं ये डालेंगे हम स्वीट पीस, इसको बस इस तरह से काट कर ये देखिए, और ये जो इसमें आप स्वीट पीस डालें ये थोड़े ज़्यादा होने चाहिए। ये लीजिए स्वीट पीस इसके अंदर, और ये जो हमारे पास prawns हैं इसको थोड़े से पानी में आप पका लें। अब इसे हम सीजन करते हैं। नमक, थोड़ा सा पेपर, ज़्यादा नहीं, इसमें एक फ्लेवर अभी डालेंगे हम, अभी नहीं, थोड़े से इंतज़ार के बाद जैसे ही उबलना शुरू होगा तब डालेंगे। और ये देखिए जो prawns हैं ये इनका भी रंग बदल गया है, इसे बंद कर देते हैं। अब ये जो सूप है ये तैयार हो गया है और इसमें नींबू की झलक ये देखिए, और इसे हम मिक्स कर लेते हैं और इसके बाद इसे करें बंद। और ये जो prawns हैं इसको रखें सूप प्लेट में, और उसके बाद ये जो सूप है इसे डालें गर्मा गर्म सूप प्लेट के अंदर। वाह क्या बात है। अभी ये सूप खत्म नहीं हुआ है, कुछ और भी इसमें डलेगा। क्या है वो मैं बताता हूं आपको। वो है केसर, लेकिन बहुत थोड़ा सा केसर इसमें डालें। ये देखिए, ज्यादा बिल्कुल नहीं डालें। अगर हम पहले इसको डाल देंगे इसके अंदर तो इसका जो रंग है वो काफी पीला सा होना शुरू हो जाएगा, वैसा नहीं हमें चाहिए। थोड़ा सा केसर और उसके बाद मजा लें इस Seafood Soup का। Tasty, delicious, healthy. Note करें इसके इंग्रेडिएंट्स और उसके बाद इसका एक recap.
Saffron and seafood soup के लिए हमें चाहिए 200 ग्राम fish फिले 1 इंच के क्यूब्स में कटे हुए, 8 prawns छिले हुए और साफ किए हुए, 8 prawns बिना छिले हुए, चुटकी भर केसर, 2 हरी प्याज पत्तों के साथ कटी हुई, 8 मशरूम कटे हुए, 2 बड़े चम्मच तेल, 3 कप fish स्टॉक या पानी, 10 स्नो पीस 1 इंच के टुकड़ों में कटी हुई, नमक स्वाद अनुसार, 1/4 छोटा चम्मच सफेद मिर्च पाउडर और 1 बड़ा चम्मच नींबू का रस। इसे बनाने के लिए एक पैन में तेल गरम करके इसमें हरी प्याज डालकर भून लें। इसके साथ इसमें मशरूम डालें और इसे भी पका लें। अब fish के टुकड़े, पानी या fish stock, 8 prawns, snow peas, नमक और सफेद मिर्च का पाउडर डालकर मिक्स कर लें और इसे कुछ देर तक पका लें। अब इसमें नींबू का रस और केसर डालें और इसे भी मिक्स कर लें। अब एक पैन में पानी गर्म करके इसमें बिना छिले हुए prawns डालकर कुछ देर तक पकाएं। अब इन prawns को निकालकर सर्विंग बाउल में डालें और ऊपर से गर्मा गर्म सूप को डालकर इसे तुरंत परोसें।